हेलो फ्रेंड्स कैसे ही आप सब टेक हवी में आपका बहुत बहुत स्वागत है इंगलिश टाइपिंग सीखने की इस स्रीज का आज दूसरा दिन है या डे टू है अगर आपने डे वन का काम अच्छे से कर लिया है तो आपको डे टू का काम करना है सो डे टू के बारे में मैं आपको बता हूँ उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है अगर आप ये वीडियो में अपने मोबाइल फोन पर देख रहे हो तो उसे फुल स्क्रीन मोड में कर लेना ताकि आपको सारे कीज अच्छे से दिखाई पड़ें और मेरी उंगलियों का मोमे अपर ही जो लाइन होती है वो क्या होती है अपर रो अपर रो के ऊपर देखिए आप सब नंबर्स लिखे हुए हैं क्योंकि नंबर्स लिखे है तो इसलिए इसे हम नंबर रो कहते हैं होम रो के जो नीचे वाली लाइन होती है उसे हम क्या कहते हैं बॉटम रो ये नीचे ह अब आप देख पा रहे हो कि ये home row में G और H हमारे बचे हैं भी और एक ये जो की है ये हमारी ये भी बची हुई है ठेक है day 1 में मैंने आपको ये कीज इसलिए नहीं बताया कि फिर आप काफी confusion में आ जाते और आपका day 1 था आप tabbing के बारे में कुछ नहीं जानते थे तो उंगलियों की shifting है तो हम आज shifting के बारे में भी दूस्तों जानेंगे और कौन सी उंगली से कौन सी कीव प्रस करनी है ये जानेंगे ठीक है सो आपकी जो position है asdf semicolon lkj पर ही रहेगी यूँकि ये हमारी home position है या resting position है आप जो कुछ भी type नहीं कर रहे होते हो तो आपका हाथ इस position पर रहता है ठीक है अब आप देख पा रहे हो कि जो g की है g इसके सबसे pass में कौन सी उंगली है ये वाली उंगली है तो जाहिर सी बात है g हम इस उंगली से प्रस करेंगे क्योंकि इसके ठीक पास ये उंगली रखी हुई है clear है वैसे ही H के पास में कौन से उंगली है ये वाली उंगली है तो जाहिर सी बात है कि H को हम इस उंगली से प्रेस करेंगे ठीक इसी तरीके से ये जो कि आप देख पा रहे हो देखे अब इन दोनों कीज में एक सिंबल नीचे बना है एक उपर बना है यहाँ पर भी एक नीचे बना है एक उपर बना है तो ये बात आप बिल्कुल नोट कर लो कि जो सिंबल दोस्तों नीचे बना होता है वो हमारा बनता है बिना शिफ्ट के और जो उपर जो symbol बना होता है वो बनता है shift के साथ में वो कैसे बनेगा कैसे हम shift का use करेंगे वो आगी की class है अभी आपको सिरफ नीचे वाले symbol से दोस्तों मतलब है ठीक है वो अलग बात हो गई अब इस वाली की से बनता क्या है इस वाली की से बनता है single inverted comma देखिए हाँ पर एक single inverted comma बना हुआ है और इसके ठीक उपर double inverted comma बना हुआ है जो की shift के साथ में बनता है वो आगे की class की बात है वो आगे बताऊंगा अभी आप दिए समझो इससे बनता है semicolon इससे बनता है single inverted comma अब देखते है a, s, d, f g, f space single inverted comma semicolon l, k, j h, j space ये काम है आपका day 2 का या second day का आपका ये काम है एक बार हों फिर देखि लेते हैं a, s, d, f semicolon l, k, j और ये अंगठा space बार पे a, s, d, f g वापस आगे f space single inverted comma semicolon l, k, j h और वापस आगे j space अब फ़ोड़ा सा speed में देखते हैं a, s, d, f g, f space single inverted comma semicolon l, k, j, h, j a, s, d, f, g, f single inverted comma semicolon l, k, j, h, j ठीक है इस तरह से आपको करना है day two में कितना करना है दोस्तों कम से कम तीन से चार घंटे आपको practice करना है ये exercise ताकि आपकी जो movement है ये movement दोस्तों typing में बहुत बड़ा rule रखता है अगर आप ये shifting समझ गए तो होता क्या है दोस्तों जैसे आपने ये वाली उंगली G पर move करी वापस चले आए ठीक है तो धिरे धिरे आपके हर अंग में दोस्तों क्या होती है मांस्पेशिया होती है मांस्पेशियों के पास भी अपनी एक याददाश्त होती है एक memory होती है तो आप जब बार-बार इतनी ही दूरी पर ले जाओगे तो क्या होगा कि आपके इस उंगली की muscles में ये save हो जाएगा कि इतनी दूरी पर move करने पर G बनता है तेक है तो ये आपकी muscle नमड़ी दोस्तों धेरे-धेरे बिल्ड होती है ताइम लगता है चार दिन, पांस दिन, छे दिन और फिर आप keyboard की तरफ दूरी बिना देखे G पर ले जाओगे G प्रेस करोगे वापस ले आओगे S पर ले जाओगे प्रेस करोगे वापस ले आओगे Single inverted comp ले जाओगे प्रेस करोगे बिना keyboard को देखे और Day 1 का काम हो या Day 2 का का दूस्तों काम हो आपको keyboard की तरफ देखना नहीं है ठीक है Keyboard की तरफ आपको एक दो बार आप भलेश Starting में देख लो कि यहाँ पर G है यहाँ पर H है अगे आपको keyboard की तरफ दूस्तों नहीं देखना है इतनी मत क्लियर है So अब Day 2 में आपको करना क्या है आप MS Word पे जाएंगे यह positioning दूस्तों कर लेंगे ठीक है Type करेंगे और font size दूस्तों मैं आपको बता दूँ काफ़े लोग करते क्या है कि काफ़े सारे page भरने के चकर में वो लोग font size को 20 के ऊपर निकाल देते है font size आपको कितना रखना है 14 14 font size कर लेना है उसके बाद आपको इसब type करना है ठीक है एक बार हम दुस्तों आज का जो हमारा lesson है फिर से एक बार देख लेते है ASDF Semicolon LKJ और यह space पे thumb हमारा रहेगा यह हमारी resting position है या home position है G के पास वाली उंगली कौन सी है यह तो G प्रस करेंगे इस उंगली से H के पास वाली उंगली कौन सी है यह तो H प्रस करेंगे इस उंगली से अब यह तो single inverted comma जो नीचे बना हुआ है इसके पास में कौन सी उंगली है यह वाली तो जाहिर सी बात है इससे प्रेस करेंगे लेकिन अब यह नहीं कि आपने वहीं पर उंगली रख ली प्रेस करके वापस चले आना है ठीक है दोस्तों यह आप करना है कम से कम 3 से 4 घंटे आप अगर लगातार नहीं कर पाते हो तो आप हर आधे गंटे बाद 10 मिनेट्स के दोस्तों ब्रेक आप ले सकते हो और उस 10 मिनेट्स के ब्रेक में आप चाहो तो टहल लो या आप म्यूजिक भी सुन सकते हो ठीक है लेकिन टाइपिंग करते है वक्ता आपको म्यूजिक नहीं सुनना है दोस्तों आज का वीडियो हमारे ही पर एंड होता है कोई डाउट है तो आप मुझसे कमेंट करके दोस्तों पूंच सकते हो थांक यू